आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के लैंडमार्क जजमेंट की, जो कि मेंटेनेंस के ऊपर दिया गया था और केस का टाइटल है नेहा वर्सेस रजनेश केस। इस केस के ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई इस केस में जो गाइडलाइंस थी वो सभी मेंटेनेंस केस पर लागू होती हैं, वो क्या-क्या गाइडलाइंस थी। केस का टाइटल है Rajnesh Vs Neha Case, जो कि 4 नवंबर 2020 को इसका जजमेंट आया था और इस केस की सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस इंदु मल्होत्रा और जस्टिस आर सुभाष रेड्डी की बेंच ने किया था और ये अहम फैसला सुनाया था। नेहा वर्सेस रजनेश केस अभी तक का सुप्रीम कोर्ट का एक लैंडमार्क जजमेंट है, क्योंकि इस केस में मैट्रिमोनियल मैटर्स में और मेंटेनेंस के अलग-अलग एस्पेक्ट पर क्लियर और सेम गाइडलाइंस दी गई थी, जो पहले अलग-अलग या फिर अलग-अलग जजमेंट के द्वारा रूल होती थी। यानी कि इस केस से पहले मेंटेनेंस को लेकर कोई भी गाइडलाइंस नहीं थी जिसको मद्देनजर रखकर कोर्ट ये डिसाइड कर पाए कि मेंटेनेंस कैसे डिसाइड करना है। इसके अलावा इस केस ने मेंटेनेंस के केसेस में कोर्ट के सामने आने वाले कुछ जनरल प्रॉब्लम को एड्रेस किया जो कि पार्टीज को फेस करनी पड़ती थी, जैसे कि मेंटेनेंस का केस काफ़ी लंबा चलना, डिले होना, मेंटेनेंस ना मिलना, उसे लागू कैसे कराया जाना है, इस तरह की बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी जो कि इस केस के जरिए सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाला और लीगल सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए स्पीडी और इफेक्टिव जस्टिस देना जरूरी समझा और उसके लिए गाइडलाइंस भी जारी की ताकि मेंटेनेंस के केस में पार्टीज को स्ट्रगल ना करना पड़े। ये मामला था सीआरपीसी के सेक्शन 125 मेंटेनेंस का, जहां पर पत्नी और नाबालिग बेटे की मेंटेनेंस याचिका पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई कर रही थी। इस केस में फैमिली कोर्ट ने पत्नी और नाबालिग बच्चों को उनकी इनकम, एक्सपेंसेस, एसेट, लायबिलिटी और लिविंग स्टैंडर्ड को देखते हुए एंट्री मेंटेनेंस को अवार्ड किया था, जिसे कि हस्बैंड ने पहले इसे हाई कोर्ट में और फिर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया था, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने पति की अपील को खारिज करते हुए मैट्रिमोनियल मैटर्स में मेंटेनेंस को लेकर लैंडमार्क गाइडलाइंस जारी की थी, जिसे अब से हर एक फैमिली कोर्ट को मेंटेनेंस के केस में फॉलो करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि डिफरेंट law के तहत मेंटेनेंस को देखते हुए ओवरलैपिंग ज्यूरिसडिक्शन से बचना चाहिए और एंट्री मेंटेनेंस के अमाउंट को निर्धारित करते समय कोर्ट को एक ही मानदंड को फॉलो करना चाहिए और मेंटेनेंस ना मिलने पर उसे कैसे लागू कराना होगा और मेंटेनेंस के मामले में दोनों पार्टीज की लाइबिलिटीज कैसे डिसाइड होंगी, इस पर गौर करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने दोनों पार्टीज के एसेट और लाइबिलिटीज को डिस्क्लोज करने के लिए एक यूनिफॉर्म प्लेटफॉर्म प्रेस्क्राइब किया ताकि इस तरह के केसेस से जल्दी निपटा जा सके और दोनों पार्टीज फैक्ट्स और मिसप्रेजेंटेशन ना कर पाएं, यानी कि गलत बयानी और गलत डॉक्यूमेंट या फैक्ट्स कोर्ट को ना बताएं ताकि केस बहुत ज़्यादा लंबा ना खींचे।
सुप्रीम कोर्ट ने फैमिली कोर्ट को ये भी निर्देश दिया कि रिस्पोंडेंट को नोटिस सर्व होने के 60 दिनों के अंदर अंदर एंट्री मेंटेनेंस के केस को निपटाना होगा और दोनों पार्टीज के द्वारा पहली बार में ही एक एफिडेविट ऑफ डिस्क्लोजर एसेट और लाइबिलिटीज के रिलेशन में कोर्ट में पेश करना होगा। और सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को ये सुझाव भी दिया कि उन्हें कानून में संशोधन करने पर विचार करना चाहिए ताकि सभी नागरिकों के लिए उनके रिलीजन और पर्सनल law के बावजूद मेंटेनेंस के लिए एक समान law हो, ताकि सभी को जल्दी से जल्दी न्याय मिल सके। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी सजेस्ट किया कि एक नेशनल पोर्टल होना चाहिए जहां पर मेंटेनेंस के ऑर्डर पर्सनली अपलोड किए जाने चाहिए ताकि जो लोग हैं उनके द्वारा उन्हें इजी एक्सेस किया जा सके। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कोर्ट को ये ध्यान रखना होगा कि अगर पत्नी पढ़ी लिखी है और वो नहीं कमा रही है तो उसने नौकरी क्यों छोड़ी थी और आज की सिचुएशन को देखते हुए वो कितना कमा सकती है, उसके लिए कितना चैलेंज होगा बाहर निकलकर काम करना, इन सभी बातों पर कोर्ट को ध्यान देना होगा। और घरेलू हिंसा के तहत जो रहने की जगह है उसका आदेश पारित करते समय कोर्ट को ये देखना होगा कि वो किस तरह के किराए के घर में रहती है और उसके कितने खर्चे होंगे और उसका भुगतान कैसे होगा। इसके अलावा एक पति ये नहीं कह सकता कि वो पत्नी और बच्चों को कमा कर नहीं खिला सकता, क्योंकि पत्नी और बच्चों को कमा कर खिलाने की जिम्मेदारी पति की होती है। तो ऐसी कंडीशन में पति को प्रूव करना होगा कि वो फैमिली का मेंटेनेंस क्यों नहीं कर सकता। और बच्चों की मेंटेनेंस देते समय बच्चों के रहने खाने का खर्च, कपड़ों का खर्च, उनके मेडिकल एजुकेशन का खर्चा भी उसमें शामिल होगा। और एक पति को अपने बीवी और बच्चों को वैसा ही फाइनेंशियल स्टेटस देना होगा जैसी कि जिस लिविंग स्टैंडर्ड में वो खुद रहता है। तो दोस्तों ये थी guidelines Rajnesh Vs Neha Case में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दी गई। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।